Hey hello guys, welcome back. So आज हम ASCARIS का पार्ट टू करने जा रहे हैं। पार्ट वन में मैंने आपको जनरल फीचर्स, जनरल कैरेक्टर्स बता दिए थे इसके, तो सिस्टम्स में नहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो LIFE CYCLE पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। तो LIFE CYCLE मैं आपको पहले एक रफ फॉर्म में बताऊँगा, then मैं आपको डायग्राम के दिखाऊँगा, then उसके बाद फिर मैं आपको लिखवाऊँगा, ठीक है। तो प्रॉपर वे में हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको कनेक्ट करना है तो आप कनेक्ट कर सकते हैं, ये टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, ये चैनल का लिंक है। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं मैं चैनल पर डाल देता हूँ, तो चैनल ज्वाइन कर लो। Then ये इंस्टाग्राम की आईडी है, then आपका मेल आईडी है, ठीक है। तो जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हैं आप मैसेज कर सकते हैं, सवाल कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं कोशिश, पूरी कोशिश करता हूँ आपके जवाब देने की। तो ये है, चलो अब आज का लेक्चर शुरू करते हैं अपना। तो हेडिंग देंगे life history of Ascaris, life history of Ascaris, ठीक है। तो लाइफ हिस्ट्री बेसिकली जो ASCARIS होती है ये मोनोजेनेटिक होता है। मोनोजेनेटिक मतलब वो वॉर्म्स या वो जो अपना एक होस्ट में अपनी ज़िंदगी निकाल देते हैं, जेनेटिक, ठीक है। मतलब इसको सिर्फ इसका एक ही होस्ट है, सिंगल होस्ट, और सिंगल होस्ट का नाम है आपका मैन, ठीक है। तो सिर्फ मैन के अंदर इसकी LIFE CYCLE कंप्लीट होती है, इसलिए हम इसको मोनोजेनेटिक बोलते हैं। इससे पहले हमने जो भी पढ़ा है वो सब डाइजेनेटिक पढ़ा है ना फ्लैटफॉर्म के केस में, तो ये आपका मोनोजेनेटिक है, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। चलो तो आ, मैं क्या करता हूँ इसमें आपको पहले एक रफ वे में बता देता हूँ कि क्या क्या इसकी लाइफ हिस्ट्री में मतलब कैसे कैसे हो रहा है, फिर उसके बाद मैं इसकी एक डायग्राम आपको दिखाऊंगा, डायग्राम से, then उसके बाद मैं आपको इसको लिखवा दूंगा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हम इसमें करते हैं लाइफ हिस्ट्री में। छोटा सा है, बस सिंपल से वे में आपको समझते चलना है, ठीक है। तो जो हमने पीछे पढ़ा है फैसियोला में और टीनिया सोलियम में, वो कुछ ऐसा ही है आपका, लगभग मतलब सिमिलर है। लार्वल स्टेजेस आएंगी फिर, है ना, उनकी मोल्टिंग होगी, है ना, तो वो सब आएगा इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले आपका कॉपुलेशन होगा। मान लो एक मेल आपका है और एक आपकी फीमेल है, पड़े हुए हैं मैन के इंटेस्टाइन में। मैन के इंटेस्टाइन में कैसे पड़े हुए हैं वो भी आगे आपको पता चल जाएगा। तो मान लो पड़े हुए हैं, इन दोनों ने कॉपुलेट करा, इसके पास सीटे थे, तो ये सीटे जो हैं वो फीमेल गोनोपोर जो है आपका, और जिसको हमने वेजाइना बोला था, वहाँ पे जाके उसको ओपन करेगा सीटे से और उसमें अपने स्पर्म डाल देगा, ठीक है। तो वो कॉपुलेशन हो गया। कॉपुलेशन होने के बाद आपका क्या बनेगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। फर्टिलाइजेशन होने के बाद आपका जाइगोट बनेगा, फिर आपका क्लीवेज शुरू हो जाएगा, ठीक है। और क्लीवेज होने के बाद साथ साथ इसमें क्या होगा आपका, वही है फिर two cell, three cell, four, two cell, four cell, है ना, वैसे ही आपका ब्लास्टूला बनेगा, then आपका गैस्ट्रूला बनेगा, ठीक है भाई। ये तो सिंपल है, सब सब में कॉमन ही होता है। तो गैस्ट्रूला बन गया आपका, ठीक है। तो गैस्ट्रूला के इन्वेजिनेशन होने के बाद क्या होगा, अब यहाँ से जो है ये आपका जो एग है, अभी तक ये सारा जो फर्टिलाइजेशन हो रहा था, जैसे मान लो ये एग था और इसमें आपका जो स्पर्म था मेल वाले का आया और उसने फर्टिलाइजेशन करा, तो ये सारा काम अभी ऐसे हो रहा था। फिर ये जो एग सेल है आपका, इसके ऊपर एक कवरिंग होगी, ठीक है। उस कवरिंग को हम बोलते हैं, जो इसके ऊपर कवरिंग होगी ग्लाइकोजन की कवरिंग होगी, और फिर उस ग्लाइकोजन की कवरिंग के ऊपर एक और कवरिंग होगी जो आपकी काइटिनियस कवरिंग होगी, ठीक है। तो जो इसके गैस्ट्रुला के बाद जो मतलब अंदर ये सब हो रहा है, ऊपर जो कवरिंग है, तो इसका जो एग होगा कुछ आपका ऐसे काइटिनियस होगा लास्ट में जब आपका निकलेगा, ठीक है। तो ऐसे काइटिनियस एग होगा इसका। और ये एग जो है जो ह्यूमन के अंदर ये रह रहा ना, तो सारा काम ह्यूमन के अंदर चल रहा है, तो ह्यूमन के जो फीसिस है, ठीक है, तो उस फीसिस के साथ जो है ये आपका बाहर आ जाएगा, ठीक है, बॉडी से बाहर आ गया। तो ये आपका ह्यूमन बॉडी में ये सारा काम हुआ आपका, और फिर उसकी बॉडी से बाहर आ गया। और जब ये अंदर चल रहा था तो अंदर इसका डेवलपमेंट होते होते फीसिस से जब ये बाहर आया तो बाहर बॉडी से आने के बाद ये पहली लार्वल स्टेज इसकी आती है, फर्स्ट लार्वा स्टेज, ठीक है। तो इसके अंदर जो है आपका एक छोटा सा ऐसे लार्वा दिखने लगता है, जिसको हम बोलते हैं रेब्डिटिफॉर्म लार्वा। क्या बोलते हैं? रेब्डिटिफॉर्म लार्वा। याद करो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था रेब्डिटिफॉर्म लार्वा, ठीक है भाई। तो ये आपका बाहर आ गया। तो this is first stage larva which is known as rhabditiform larva. और इसके ऊपर आपकी काइटिनियस कवरिंग है, एगशेल की कवरिंग है। क्यों? क्योंकि अगर एनवायरनमेंट फिजिबल नहीं है, ठीक है, टेम्परेचर ऑक्सीजन वगैरह इसको नहीं है, फेवरेबल कंडीशन नहीं है, तो ये आपकी प्रोटेक्ट करके रखती है इसको, ठीक है। तो फर्स्ट लार्वा स्टेज आपकी नॉन इन्फेक्टिव होती है। फिर ये क्या करता है, इसमें इसकी मोल्टिंग होती है, और मोल्टिंग होने के बाद आपका इसमें ये सेकंड लार्वल स्टेज में एंटर करता है, सेकंड लार्वा स्टेज, ठीक है। और ये सेकंड लार्वा स्टेज जो होती है ये आपकी इन्फेक्टिव होती है। कैसी होती है? इन्फेक्टिव, मतलब ये जो था ये थोड़ा सा हल्का सा बड़ा हो जाएगा, तो ये आपकी ये कवरिंग अभी भी है इसकी, ठीक है। So this is second larval stage, ये इन्फेक्टिव है। अब ये इन्फेक्टिव स्टेज पहुंच जाएगी आपका वापस से मैन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ तक आपका मैन के अंदर हो रहा था, फिर ये तो फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज आपकी मैन से, मैन की बॉडी से बाहर हुई, और ये सेकंड स्टेज आपका फिर से मैन ने इंजेस्ट कर लिया। इंजेस्ट कैसे करेगा? या तो गंदा खाना खाया, ठीक है, अनहाइजेनिक फूड या अनहाइजेनिक वाटर, या जो बच्चे होते हैं मेनली चिल्ड्रन में आपका ये जो मिट्टी विट्टी खाते हैं ना बच्चे कुछ, है ना, तो उनको तो पता नहीं हो, तो बच्चे हैं तो कुछ भी गंदी चीज़ मुँह में दे लेते हैं, तो उसी के थ्रू आपका ये सेकंड इन्फेक्टिव स्टेज जो है वो आपका मैन की बॉडी के अंदर पहुँच जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से समझना है क्योंकि मैन की बॉडी में अब इसकी दो साइकिल, दो बार ये साइकिल घुमाएगा अपनी, ठीक है। मैन की बॉडी से होता हुआ जो भी कंटेमिनेटेड फूड या वाटर था उससे आपका ये पहुंचा मैन की इंटेस्टाइन में, ठीक है भाई, मैन की इंटेस्टाइन में पहुंचा। मैन की इंटेस्टाइन में पहुंचने के बाद इसकी जो ये जो स्थिति इसकी हैचिंग हो गई। हैचिंग मतलब ये एक्चुअल जो है, क्योंकि ह्यूमन इंटेस्टाइन जो होती है आपका उसमें एंजाइम्स होते हैं, तो उसने इसको डिजोल्व कर दिया और ये लार्वा जो है वो बाहर आ गया, ठीक है। तो ये आपका जो अभी जो सारा काम है वो आपका इंटेस्टाइन में चलेगा। तो लार्वा बाहर आ गया, ठीक है। तो लार्वा बाहर आने के बाद आपका जो है वो लार्वा फ्री आ गया, इंटेस्टाइन में बाहर आ गया, ठीक है। अब इस लार्वा ने क्या करा, इस इंटेस्टाइनल वॉल को परफोरेट कर दिया, ठीक है, और परफोरेट करके आपका पहुंच गया लीवर में, ठीक है। तो लीवर में पहुंच गया लार्वा, लीवर में पहुंच गया। अब लीवर से आपका फिर ये हार्ट में पहुंचेगा, ठीक है, हार्ट में पहुंचेगा। हार्ट के बाद फिर आपका ये लंग्स में पहुंचेगा। कहाँ पहुंचेगा? लंग्स में पहुंचेगा, ठीक है। तो आ, आ, क्या बोलते हैं, लीवर, हार्ट <clears throat> और लंग। तो लंग्स में पहुंचने के बाद क्या करेगा, जब ये ऐसे यहाँ से ऐसे इसका मूवमेंट हो रहा था तो यहीं पर आपका जब जैसे ही लंग्स में पहुंचता है, ठीक है, तो लंग में आपका ये पहुंचता है तो इसमें आपका फिर एक बार मोल्टिंग करता है, थर्ड स्टेज लार्वा आ जाता है फिर इसका। ये कहाँ पे हुआ आपका थर्ड स्टेज लार्वा, ये आपका हुआ लंग्स में, ठीक है। तो लंग्स में पहुंचने के बाद थर्ड स्टेज लार्वा आ गया।
अब उसके बाद ये लंग्स में ही पड़ा रहेगा आपका। तो जैसे ही फिर क्या करता है, जो जैसे मान लो कफिंग वगैरह हुई तो ये स्पूटम के थ्रू वापस से जो इंसान होता है, जैसे मान लो स्पूटम का फॉर्मेशन हो रहा है लंग्स में एल्वियोलाई के थ्रू आपका, तो उसमें ट्रैकिया के थ्रू होते हुए ये जो होगा आपका ये वापस से इंटेस्टाइन में एंटर कर जाएगा। जब कफिंग करेगा ना, कफिंग करके जो स्पूटम होगा उसको स्वेलो कर लिया उसने, तो वापस से थर्ड स्टेज में इंटेस्टाइन में पहुंच गया। और जब ये इंटेस्टाइन में पहुंच रहा था तो यहीं पे एक बार वो मोल्टिंग करता है और ये फोर्थ स्टेज में आ जाता है, ठीक है भाई। तो फोर्थ स्टेज में आने के बाद ये फिर से आपका इंटेस्टाइन में आ गया, फिर से वापस से आपका इंटेस्टाइन में आ गया, क्योंकि ट्रैकिया के थ्रू होता हुआ ये स्वेलो कर लिया था तो इंटेस्टाइन में आ गया, ठीक है भाई। तो अब वापस से इंटेस्टाइन में आ गया। तो इंटेस्टाइन में आने के बाद क्या होगा, फोर्थ लार्वल स्टेज में ये इंटेस्टाइन में आया और फिर इसमें आपका एक बार वो मोल्टिंग होगी और फिर ये आपका मोल्टिंग करके अडल्ट बन जाएगा, ठीक है, इंटेस्टाइन में। और फिर अडल्ट आपका मेल ये रहा और फीमेल ये रही, फिर ये दोनों कॉपुलेशन करेंगे फिर से, और कॉपुलेशन करने के बाद आपके एग का फॉर्मेशन करेंगे, वही आपका जो हुआ। फिर उसके बाद इसमें जो ये सारा प्रोसेस हो रहा था वो होता रहेगा, और ये फिर ह्यूमन की फीसिस के बाद साथ, क्योंकि इंटेस्टाइन में हो रहा सारा काम, एक सेकेंड, क्योंकि इंटेस्टाइन में हो रहा सारा काम, तो फिर ये ह्यूमन फीसिस के थ्रू फिर से आपका बॉडी से बाहर आ जाएगा, आउट ऑफ द बॉडी, ठीक है। तो बॉडी से बाहर फीसिस है, फिर से आपका ऐसे साइकिल पूरी से चलने लग जाएगी। तो ये एक रफ वे में मैंने आपको समझा दिया। अब इसकी एक डायग्राम देख लो, डायग्राम में भी सेम चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, देन उसके बाद मैं आपको ये लिखवा दूंगा, ठीक है भाई। तो देखो ये डायग्राम देख लो LIFE CYCLE की, ठीक है। तो मान लो आपके जो मेल और फीमेल ASCARIS थे, ठीक है, तो ये सीटा जो है ये आपके फीमेल गोनोपोर में जाके स्पर्म डाल दिया अपना, एंड देन आपका जो जाइगोट था, जो एग सेल थी उसमें आपका जाइगोट का फॉर्मेशन करा दिया, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से है। तो फिर ये आपके जो मेल फीसिस है, ये ये ह्यूमन इंटेस्टाइन है, ठीक है। तो ह्यूमन इंटेस्टाइन में आपका मेल जो मैन का फीस जो फीसिस है उसके साथ आपका बॉडी से बाहर आ जाता है, ठीक है। तो अगर ये इससे पहले का जो मैंने वो two cell four cell stage अगर देखें तो जैसे मान लो ये जो ये एग सेल है आपका ASCARIS का, तो इसमें स्पर्म एंटर करा, फर्टिलाइजेशन करा दिया, ठीक है। फर्टिलाइजेशन होने के बाद आपका जाइगोट बन गया, तो अंदर जाइगोट है, एंड जाइगोट के बाहर सबसे पहले मैंने आपको बताया था एक लाइपोइड मेम्ब्रेन बनेगी, ठीक है। देन उसके ऊपर आपकी एक काइटिनियस लेयर बनेगी, तो ये काइटिनियस लेयर है और ये आपका इस काइटिनियस लेयर के साथ बॉडी से बाहर आ गया, ठीक है। देन आपका इसमें क्लीवेज चलता रहेगा चलता रहेगा, देन उसके बाद आपकी फर्स्ट लार्वल स्टेज ये अचीव करेगा। तो फर्स्ट लार्वल स्टेज अचीव करने के बाद इसका हमने नाम दिया था रेब्डिटिफॉर्म लार्वा, ठीक है। तो याद करो रेब्डिटिफॉर्म लार्वा हमने इसको बोला। देन ये रेब्डिटिफॉर्म लार्वा जो है आपका फिर सेकंड लार्वल स्टेज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये ह्यूमन बॉडी से बाहर हो रहा है ये दोनों काम, ठीक है। मतलब एक बार बॉडी से बाहर आ गया आपका कैप्सूल, और बॉडी से बाहर आने के बाद फर्स्ट लार्वल स्टेज और सेकंड लार्वल स्टेज आपका बॉडी से बाहर होता है, ठीक है। देन फिर क्या हुआ कि कंटेमिनेटेड फूड या वाटर के थ्रू जो है ये वापस से ह्यूमन बॉडी के अंदर एंटर कर गया, ठीक है। तो माउथ से आपका वापस से ह्यूमन बॉडी में आया तो इंटेस्टाइन में वापस से आपका इंटेस्टाइन में आ गया, ठीक है। तो इंटेस्टाइन में आने के बाद जो इसकी जो ये ये है आपका काइटिनियस शेल है, ये आपकी डिजोल्व हो जाएगी जो जो इंटेस्टाइन में डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं उसके थ्रू, तो ये लार्वा जो आपका वो बाहर आ जाएगा। तो ये देखो लार्वा बाहर आ गया। देन ये लार्वा बाहर आने के बाद क्या करेगा, इंटेस्टाइनल वॉल को परफोरेट करेगा और परफोरेट करके आपका ये लीवर में एंटर कर गया, ठीक है, थ्रू हिपैटोपोर्टल वेन। वो ज़रूरी नहीं है, बस ये समझो कि लीवर में एंटर कर गया। तो लीवर में लार्वा जो है धीरे धीरे शायद इसका बड़ा होने लग जाएगा, हार्ट में पहुंचेगा फिर, ठीक है, हार्ट से फिर लंग्स में पहुंचेगा। लंग्स में पहुँचने के बाद आपका ये एक और मॉल्टिंग करके थर्ड स्टेज लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड देन आपका ये यहीं पे एक और मॉल्टिंग करेगा, आपका फोर्थ स्टेज लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। देन फिर मैंने आपको बोला था कि ये स्पुटम में पड़ा रहेगा, बाकी आपका ट्रैकिया के थ्रू वापस से जब आप कफिंग करेंगे तो वापस से स्वेलो बैक करके आपका वापस से इंटेस्टाइन में एंटर कर जाएगा। तो अब ये आपकी फोर्थ स्टेज जो है वो इंटेस्टाइन में वापस से आ गई और ये फोर्थ स्टेज लार्वा का फर्दर एक बार और डेवलपमेंट होगा तो आपका यंग ASCARIS बनेगा, है ना। फाइनल माउल्टिंग होगी, फाइनल मॉल्टिंग होगी आपका यंग ASCARIS बनेगा और फिर आपसे लगभग आपका आठ से दस हफ्ते के बाद फिर से वापस ये आपका अडल्ट बन जाएगा एंड देन फिर से कॉपुलेशन करेगा और इसी तरह से आपकी लाइफ साइकिल चलती रहेगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका LIFE CYCLE OF ASCARIS। अब इसको अच्छे से लिख लेते हैं जो हमने अभी समझा। तो डायग्राम देख लिया आपने, अब लिखते हैं इसको, ठीक है। तो सबसे पहले कॉपुलेशन से शुरू करेंगे। So copulation takes place in takes place in men's intestine, men's intestine, ठीक है। कॉपुलेशन आपको पता ही है, कॉपुलेशन में अगर डिटेल में लिखना है तो लिख लो कि जो पीनियल सीटे था, पीनियल सीटे ओपन्स द वल्वा या वेजाइना, ठीक है, एंड इंसर्ट्स द स्पर्म, ठीक है, स्पर्म इंटर कर दिया उसने, तो कॉपुलेशन हो गया आपका, ठीक है। देन उसके बाद आपका स्पर्म एंटर करके बॉडी में और जो यूट्रस है, ठीक है, तो यूट्रस का जो प्रॉक्सिमल एंड है वहाँ पे जाके फर्टिलाइजेशन होता है। Sperms reaches to the proximal end of proximal end of uteri and fertilization fertilization occurs, ठीक है, फर्टिलाइजेशन हो गया इसका। देन फर्टिलाइजेशन होने के बाद मैंने आपको बताया था कि उसमें कवरिंग हो जाएगी, है ना, जो आपका ये बना, इसमें क्लीवेज तो हो गई बट इसमें कवरिंग हो जाएगी। पहले एक ग्लाइकोजन कवरिंग होगी आपकी, जो ग्लाइकोजन होगा ना एग में वो माइग्रेट करेगा और इसके ऊपर एक कवरिंग बना लेगा। फिर उसके बाद इसके ऊपर एक काइटिनियस शेल की भी कवरिंग हो जाएगी, तो डबल कवरिंग हो गई, ठीक है। तो आप ये लिख लो, a lipoid layer covering occurs and over that the chitinous shell form, ठीक है। तो एग जो है हमारा वो कुछ काइटिनियस हो गया हल्का सा, तो ऐसा ये बन गया, ठीक है। देन उसके बाद आपका जैसे जैसे आपका ये, क्योंकि जो यूट्रस है अब ये धीरे धीरे नीचे आएगा उसकी यूट्रस में, ठीक है, तो जब ये नीचे मूव कर रहा था तो इसके ऊपर आपका एक कोटिंग और करती है, ठीक है, इसके ऊपर एक और कोटिंग होती है और उसकी वजह से जो एग का शेप है वो थोड़ा सा इलिप्सोइडल हो जाता है हल्का सा, ठीक है। वो लिखना है लिखो वरना मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो बस इतना समझ लो। तो अब इसमें बोलो कि then देन, uh, उसमें क्या होता है, क्लीवेज शुरू हो जाता है। देन डिटर्मिनेट, जो इनका क्लीवेज होता है डिटर्मिनेट, डिटर्मिनेट और इनडिटर्मिनेट मैं बता चुका हूँ, ठीक है। Determinate and spiral cleavage occurs. Determinate मतलब हर सेल डिटर्मिनेट है, अगर आपने एक भी सेल उसमें से रिमूव करी तो जो वो ऑर्गन बनना होगा या जो वो टिश्यू बननी होगी वो नहीं हो पाएगी, तो उसको बोलते हैं डिटर्मिनेट। और स्पायरल वाला तो बताइए आपको, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्लीवेज, ठीक है। देन क्लीवेज होने के बाद आपका टू सेल, देन फोर सेल से सिक्स है ना, फिर उसके बाद आपका eight cell, then blastula, and then gastrula form, ठीक है। तो गैस्ट्रुलेशन आपका हो गया। देन उसके बाद क्या होगा, uh, this gastrulation leads to the, uh, active juvenile form of, uh, the organism, ठीक है। So this leads to the formation of active juvenile, uh, form of Ascaris, ठीक है। तो ये जो एक्टिव जुवेनाइल फॉर्म है आपकी, जो मतलब, अ, जो सबसे पहली जो लार्वा से बनने से पहले जो भी इसमें सेल है, इनर सेल मास से जो बन रहा है, तो उसको उसमें क्या होता है बेसिकली, अ, यहाँ पे आपका एलिमेंट्री कैनाल का फॉर्मेशन होने लग जाता है इस स्टेज पे आपका, है ना। और जो नर्व की फॉर्मेशन है, नर्व रिंग का फॉर्मेशन होने लगता है, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम का फॉर्मेशन होने लग जाएगा, ठीक है। और यही बस थोड़ा सा जब ये पूरे कंप्लीट हो जाएंगे देन हम इसी को हम बोल देते हैं रेब्डिटिफॉर्म लार्वा, रेब्डिटी डिटिफॉर्म लार्वा। तो रेब्डिटिफॉर्म लार्वा बन गया। अच्छा, इसके बाद क्या, अच्छा यहाँ पे आप एक पॉइंट लिख लो कि गैस्ट्रुला ये सब हो रहा था आपका, तो ये डिटर्मिनेट स्पाइरल क्लीवेज वगैरह, यहाँ पे आप लिख लो कि comes out the, comes out the body of host with the host faeces, ठीक है। होस्ट के फीसिस के थ्रू ये बॉडी से बाहर आ गया, ठीक है। तो क्लीवेज वगैरह मतलब बॉडी के अंदर ही शुरू हो जाता है, बट धीरे धीरे जो प्रोसेस अपना चलता रहता है, ठीक है। देन उसके बाद आपका रेब्डिटिफॉर्म लार्वा आपका बाहर आके बन गया, बॉडी से बाहर, जो मैंने आपको, अ, डायग्राम में दिखाया, रेब्डिटिफॉर्म लार्वा बना। फिर this rhabditiform larva undergoes, this undergoes second, uh, second, uh, this undergoes moulting, moulting and form, and form infective, infective second larval stage, second larval stage, ठीक है। तो सेकेंड लार्वल स्टेज जो है वो आपकी इन्फेक्टिव होती है, तो वो ये आपका, आ, हो गया अब इसमें मोल्टिंग करके, ठीक है। Then this infective stage is, uh, जो है ये फिर से आपका, अ, ह्यूमन के अंदर जाएगा। This, uh, infective stage gets ingested by, Ingested by the man, ठीक है। अ, कैसे? Through, through contaminated egg and sorry contaminated water and food, ठीक है भाई। तो इनके थ्रू जा रहा है। तो इसके ऊपर जो काइट, जो शेल थी आपका, अब जैसी ये आपका it reaches, it reaches to the intestine and, uh, जो आपकी श-, जो कवरिंग थी, एग शेल थी, egg shell gets dissolve, dissolve, ठीक है। ये क्यों डिजोल्व होगी? Because of the, uh, enzymes present in the host, uh, intestine, ठीक है। तो ये हो गया आपका। देन उसके बाद आपका, uh, तो यहाँ पे आप लिख लो लार्वा, ला-, जो लार्वा था आपका वो हैच आउट कर गया, हैचेस आउट। तो है, अ, लार्वा जब उससे शेल से बाहर निकल गया, देन उसके बाद इंटेस्टाइनल एपिथेलियम में होल करके ये आपका, अ, पहुंच गया लीवर, हार्ट, लंग्स वगैरह में पहुंच गया, ठीक है। तो ये हम अगले पेज पे लिखते हैं। तो लिखो larva bores in bores the intestine and reaches to the liver, heart and lungs, ठीक है। मतलब जो ब्लड वेसल्स हैं आपकी, हेपेटोपोर्टल वेन वगैरह, उनके थ्रू होता हुआ आपका लीवर, हार्ट, लंग्स है ना, यहाँ सब पे पहुँच गया। फिर आपका क्या करेगा, लास्ट में लंग्स में पहुँचा तो लंग्स में आपका कुछ टाइम रहेगा और वहाँ पे धीरे धीरे अपना साइज ग्रो करेगा। फिर क्या करेगा, जो, अ, एल्वियोलाई हैं, ठीक है, एल्वियोलाई मतलब जो कैपिलरीज हैं उनको रप्चर करके एल्वियोलाई में पहुँच जाएगा और वहाँ पर मोल्टिंग करके थर्ड स्टेज में आएगा, ठीक है। तो ये लिख लो कि it remains, it remains in lung for few days and increase its size, ठीक है, अपना साइज बढ़ा लेगा। देन उसके बाद आपका, अ, it, uh, then it ruptures, rupture through the capillaries to reach alveoli, ठीक है, and undergo moulting to reach या to form third larval stage, ठीक है भाई। तो तीसरी लार्वल स्टेज जो है वो इसने बना ली। क्लियर है, वेरी गुड। देन उसके बाद क्या होगा आपका आगे, uh, it further undergoes, uh, another moulting and enters the fourth larval stage. Further undergoes moulting and enters the fourth larval stage, ठीक है। देन उसके बाद आपका ये क्या करेगा, अ, फेरिंग्स तक जाएगा और फिर उसके बाद आपका, अ, जब जो कफिंग है आपकी, जो स्पूटम है उसके थ्रू वापस इंटेस्टाइन में स्वेलो बैक हो जाएगा, ठीक है। Then it migrated to pharynx and track, uh, through trachea, through trachea and enters the, enters the gut, ठीक है। वापस से गट में, अ, एंटर कर जाएगा कब, when, when coughed and the sputum swallowed back, ठीक है। जब आप तो वही एंटर कर गया। फिर उसके बाद गट में एंटर करने के बाद मैंने आपको बताया कि एक और मॉल्टिंग होगी इसमें और ये अडल्ट में बन जाएगा। After entering the gut it undergoes final mounting, final moulting and adult stage reached. तो अडल्ट स्टेज रीच कर गया एंड देन उसके बाद क्या होगा, it furthers, it further, uh, uh, copulate and produces in, uh, a large number of eggs so that its life cycle continues. ठीक है भाई, तो ये आपका LIFE CYCLE के बारे में हो गया। क्लियर है, सिंपल था, ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं था, मैंने आपको लिखवा भी दिया। अब इसको यहीं पर रखते हैं, अगली वीडियो में छोटा सा मैं आपको पैरासिटिक एडेप्टेशन जो अभी तक पढ़ा है ना, पैरासिटिक एडेप्टेशन तो वही आ जाएगी इसकी, और जो पैथोलॉजिकल सिम्टम है इसकी, जो ये डिजीज़ कॉज करता है एस्कैरियासिस, उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा। देन ख़त्म करके फिर वो एरिया तो आपकी दो ही वीडियो में ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारा नीमाटोड भी निपट जाएगा। चलो तो इसको यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you, bye.